क्या होगा अगर BJP लोकसभा इलेक्शन हार जाए? क्यों? सुनने में इम्पॉसिबल है ना? लेकिन क्या हो अगर 400 पार का नारा देने वाले दो सौ बहत्तर भी ना ला पाए? जरा सोचिए, मोदी के नाम से अचानक लोगों का मन भर जाए, ऐसे में क्या BJP के सितारे गर्दिश में आएँगे? वैसे rahul gandhi तो यही मानते हैं कि मोदी इस बार चुनाव नहीं जीतेंगे। ऐसे ही ओपोजिशन के कुछ दूसरी पार्टीज भी डंके की चोट पर यही कहती है। तो ऐसे में सवाल ये आता है कि क्या हो अगर BJP को लेकर उनकी ये भविष्यवाणियां सच हो जाए? देश को फिर कौन से नए लीडर का साथ मिलेगा? क्या इंडिया फिर सुपर पावर बन पाएगा या modi ji के जाने से देश एक बड़े क्राइसिस में फंस जाएगा? चलिए जानते हैं। BJP के हाथ से सत्ता की कमान फिसलती भी है तो उसका हाल 2014 की तरह कांग्रेस सरकार जैसा बिल्कुल नहीं होगा, बल्कि कई सीटों पर भारी मेजोरिटी के साथ ही BJP एक स्ट्रॉन्ग ओपोनेंट बनकर कांग्रेस के अगेंस्ट खड़ी होगी। जहां कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग एक अपोजिशन के पास मिनिमम 55 सीटें होनी चाहिए। बस एक बड़ी प्रॉब्लम पार्टी के फेस की होगी। अब तक BJP को सबसे बड़ा एडवांटेज modi ji के फेस का ही मिला है। इंटरनेशनल लेवल पर pm modi की इमेज एक बहुत ही बड़े इन्फ्लुएंशियल लीडर की रही है, लेकिन अगर वो सत्ता खोते हैं तो उम्र में ज़्यादा होने की वजह से पार्टी को एक नया लीडर चुनना होगा जो BJP को वापस से अनबीटेबल मुकाम पर पहुंचाने के काबिल हो और उसे एक ब्रांड बना पाए। हालांकि अभी रिसेंट फेसेस को देखकर ये उम्मीद योगी जी, नितिन गडकरी जी या फिर अमित शाह जी से लगाई जा सकती है, पर ये politics है जनाब, और यहाँ पर पार्टी का चेहरा और आइडियोलॉजी बदलते देर नहीं लगती। ऐसे में BJP का चेहरा कौन होगा ये कह पाना तो मुश्किल है। हाँ, ये ज़रूर कहा जा सकता है कि BJP के जाने से इंडियन politics में एक बड़ा शिफ्ट देखने को मिलेगा। सत्ता पर कांग्रेस की वापसी तो नहीं होगी, लेकिन अगर india alliance जैसा एक बड़ा गठबंधन एग्जिस्टेंस में आ जाए और अगर ऐसा हो जाए तो इंडिपेंडेंस के बाद में ये पहली बार होगा जब इतनी सारी पार्टीज मिलकर सेंटर में सरकार बनाएगी, और इसके डिसएडवांटेजेस आपको पहले दिन से ही देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है यदि गठबंधन दो से ज्यादा पार्टीज का होगा तो पीएम बनने के उम्मीदवार भी ज्यादा होंगे, और पीएम ही क्यों, कैबिनेट मंत्रियों की सीट को लेकर भी जो हल्ला सेंटर में दिखाई देगा वो इंडियन politics की नींव को हिलाकर रख देगा। इतने हर्डल्स के बाद भी अगर सरकार बनकर तैयार हो जाती है तो छोटे से छोटे बिल को पास कराने के लिए भी सेंट्रल गवर्नमेंट में यूनिटी नहीं दिखाई देगी। डिफरेंट आइडियोलॉजी और ईगो क्लैश की आग में अच्छे अच्छे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स, लॉज और सर्विसेज ठप पड़ी रहेगी। कोई भी पार्टी किसी दूसरे के ओपिनियन पर अपना एग्रीमेंट नहीं देगी, और अगर कहीं पर इलेक्ट्रोल बॉन्ड स्कैम की तरह करप्शन का मौका उन्हें मिल गया तो हाथ में हाथ मिलाकर वो पैसा खाने का कोई भी मौका नहीं छोड़ेंगे। हिस्ट्री ऐसे एग्जाम्पल्स से भरी पड़ी है जहां BJP और कांग्रेस जैसी ओपोजिट आइडियोलॉजी ने भी कदम से कदम मिलाकर कई एक्ट्स को अमेंड किया है और इलीगल फंडिंग को भी अपने बेनिफिट के लिए लीगल बनाया है। टू द पॉइंट ये कहा जा सकता है कि इतने बड़े अलायंस के हाथ में अगर पावर आई तो इसके कई डिसएडवांटेजेस इंडियन politics में देखने को मिल सकते हैं। अब आते हैं सोशल और पॉलिसीज के चेंजेस पर। तो BJP के जाने के बाद में ऑब्वियसली उनकी बनाई गई पॉलिसीज को भी तो या तो अमेंड कर दिया जाएगा या फिर इंप्लीमेंट करने से पहले ही हटा दिया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल CAA, RCC, इस एक्ट को नो डाउट बहुत सारे लोगों का सपोर्ट मिला है, लेकिन एक कम्युनिटी ऐसी है जो हमेशा से ही इस लॉ के अगेंस्ट रही है। इनकी आबादी देश में 20 करोड़ की है और ये BJP गवर्नमेंट से मेनली इसी एक्ट को लेकर ही नाराज रही है। ऐसे में चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि अगर इंडियन अलायंस जैसी गवर्नमेंट आती है तो इतनी बड़ी आबादी का सपोर्ट अपनी तरफ करने के लिए ये नई सरकार ये एक्ट हटवा सकती है। सीएए के साथ साथ यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी कि यूसीसी जैसे एक्ट पर भी रोक लग सकती है, जिसे लाने के लिए BJP कब से एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। दरअसल यूनिफॉर्म सिविल कोड एक ऐसा कानून है जो सभी धर्म समुदायों को एक समान एक बराबर कानून बनाने की वकालत करता है। BJP इसी कानून को इम्प्लीमेंट करने का दावा सालों से करती आई है, लेकिन अगर 2024 में सत्ता किसी और के हाथ में आती है साहब, तो चांसेस बहुत ज़्यादा हैं कि ये मुद्दा ठंडे बस्ते में जा सकता है। इसके अलावा वन नेशन वन इलेक्शन जैसी बड़ी पॉलिसी का मुद्दा भी मेन स्ट्रीम politics से गायब हो सकता है। अब ऐसा इसीलिए क्योंकि BJP ने 400 पार का टारगेट सेट ही इसीलिए किया है ताकि वो इन मेजर पॉलिसीज को इम्प्लीमेंट कर सके। लेकिन ये आप भी जानते हैं कि विपक्ष इस एक्ट को लेकर कितना अगेंस्ट है। इवन लेफ्ट आइडियोलॉजी और कांग्रेस तो इस कानून को डेमोक्रेसी के खिलाफ मानती है, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि वो बड़े प्यार से इसे लागू कर दे। इन शॉर्ट BJP का ये सपना धरा का धरा रह सकता है। वैसे BJP के जाने से एक चीज और बदलेगी, वो है मीडिया की भाषा। अब तक तो जो मीडिया पूरे तरीके से मोदी के पक्ष में बोलते नजर आती है, वो जरूर ही BJP के जाते ही नई सरकार की भाषा बोलने लगेगी। हिस्ट्री बताती है कि सरकार जिसकी रहती है मीडिया उसी की भाषा बोलती है। ऐसे में ये पूरे चांसेस हैं कि न्यू अलायंस गवर्नमेंट की जय जयकार करने में भी गोदी एंकर्स देर नहीं लगाएंगे। अब आइए दूसरे फ्लॉज पर। तो BJP के जाने के बाद में लद्दाख और मणिपुर जैसे मुद्दों पर भी एक मेजर चेंज आ सकता है। ये बात किसी से छिपी नहीं है कि पिछले एक साल से मणिपुर में कुकी और मैतई समुदाय में लड़ाई चल रही है। चारों तरफ अफरा तफरी और हैवी पुलिस फोर्स आज मणिपुर की सच्चाई है। और ऐसे में वहां जिस चीज की सबसे ज्यादा जरूरत है वो है इमीडिएट सॉल्यूशन और पीस की। हालांकि सरकार ने पुलिस को इन्फोर्स करके मामले को कंट्रोल करने की बहुत कोशिशें करी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मोदी सरकार की ये सारी कोशिशें फेल रही हैं। ऐसे में आने वाली सरकार से लोगों की उम्मीदें हैं कि वो मणिपुर में कोई बड़ा स्टैंड ले ताकि भारत के इस राज्य को एक पीसफुल स्टेट बनाया जा सके। मणिपुर के अलावा जो दूसरा चेंज न्यू गवर्नमेंट के आने से होगा वो है लद्दाख का। आप जानते होंगे कि कई सालों से भारत का ये इलाका भी खुद के लिए सिक्स शेड्यूल और फुल स्टेट होल्ड की मांग कर रहा है।
सोनम वांगचुक और लद्दाख के लोग तो इसे लेकर 21 दिन की फास्टिंग तक कर चुके हैं और आज भी वहां प्रोटेस्ट जोरों शोरों से चल रहे हैं। उन लोगों में गुस्सा इस बात का भी है कि 2019 के मैनिफेस्टो में जब BJP ने लद्दाख के फुल स्टेट होल्ड की बात की थी तो अब क्यों वो इसे देने से किनारा कर रहे हैं, क्यों इस पर उन्होंने चुप्पी साधी हुई है? आप मानो या ना मानो, लेकिन लद्दाख का मुद्दा भी BJP पर लॉन्ग रन में बैकफायर कर सकता है, क्योंकि न्यू गवर्नमेंट से ये उम्मीद की जाएगी कि वो आते ही इस मुद्दे पर स्टैंड ले। विपक्ष में बैठकर बाकी पार्टीज ने लद्दाख को सपोर्ट ही दिखाया है, तो फिर जब सत्ता उनके पास आएगी तो हो सकता है कि वो इस पर एक बड़ा फैसला ले। अगर ऐसा होता है तो ये नई गवर्नमेंट के लिए एक बड़ी अचीवमेंट हो सकती है और देश में कई जगहों पर चल रहे विवाद भी शांत हो सकते हैं। विवाद के लिस्ट में एक नाम किसानों की एमएसपी का भी है, जिसे लेकर फरवरी और मार्च के महीने में किसान दिल्ली की तरफ मार्च कर रहे थे। उनकी मांग थी कि फसलों पर एमएसपी यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिया जाए। इसे लेकर हल्ला भी काफी हुआ था। हैवी पुलिस फोर्स से लेकर टीयर गैस सब कुछ लगाया गया, लेकिन इसका कोई रिजल्ट नहीं निकल पाया। किसान वापस तो चले गए, लेकिन वो BJP सरकार से इतने नाराज हैं कि शायद उनका वोट बैंक बटा हुआ हो सकता है। इन सभी कंडीशंस के बीच अगर न्यू अलायंस गवर्नमेंट आती है तो हो सकता है कि किसान एक बार फिर अपनी मांगों के लिए आवाज़ बुलंद करें और ये भी चांसेस हैं कि न्यू गवर्नमेंट खुद किसानों की एमएसपी की मांगों को पूरे तरीके से एग्जीक्यूट कर दे, क्योंकि फार्मर्स को एमएसपी देने की गारंटी खुद कांग्रेस तक अपने मैनिफेस्टो में दे रही है। rahul gandhi ने भी खोल के इस पर बात करी है। अब ये उनके खोखले वादे होंगे या सच, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन एक चीज जो पक्की है वो ये जनाब कि BJP की हार के बाद में एमएसपी का मुद्दा एक बार फिर गर्म हो सकता है और तब नई सरकार को इस चुनौती का सॉल्यूशन निकालना ही पड़ेगा। वैसे एक चुनौती नई सरकार के सामने अनएम्प्लॉयमेंट की भी होगी, क्योंकि BJP की सरकार में बेरोजगारी दर काफी ज्यादा बढ़ गई है। आज के वक्त में ज्यादा से ज्यादा लोग BJP से अनएम्प्लॉयमेंट के मुद्दे को लेकर ही नाराज हैं। उनका मानना है कि 10 सालों में BJP कहीं ना कहीं इस परेशानी को सुलझाने में नाकामयाब रही और इसका जवाब खुद आंकड़े देते हैं। खुद rahul gandhi का कहना है कि भारत में बेरोजगारी पाकिस्तान से भी ज़्यादा हो गई है। जहां पाकिस्तान में 12% अनएम्प्लॉयमेंट है तो वहीं भारत में ये आंकड़ा 23% का है। आज भारत का एक बड़ा तबका ऐसा है जो केवल घर पर बैठा है और आलम यह है कि पोस्ट ग्रेजुएट और पीएचडी होल्डर्स तक के पास नौकरी नहीं है। ऐसे में आने वाली सरकार से ये एक्सपेक्टेशन ज़रूर होगी कि वो इस परेशानी पर जल्दी से जल्दी एक्शन ले। जितनी रफ्तार से हम फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बने हैं, लोग चाहते हैं कि उतनी ही तेजी से बेरोजगारी की प्रॉब्लम को भी टैकल किया जाए ताकि मिडिल क्लास से एटलीस्ट मिडिल तबका न छीन लिया जाए। कुछ एक्सपर्ट्स का मानना यह भी है कि BJP के जाने से एक और चीज जो काफी तेजी से बदलेगी वो है धर्म की राजनीति।
दरअसल कई पोल्स और रिपोर्ट्स इस बात की गवाही देती है कि BJP के आने के बाद में कम्युनल वायलेंस में काफी ज्यादा राइज देखने को मिला है। जो लोग इससे पहले सरकार से बेरोजगारी, रोटी, कपड़ा, मकान और टैक्स को लेकर सवाल करते थे, अब उनका मेन टॉपिक ऑफ डिस्कशन केवल धर्म की राजनीति है। अगर BJP सत्ता से जाती है तो ये एक ओपिनियन है जो कि लोगों का ध्यान एक बार फिर से एजुकेशन, पॉलिसी, हेल्थ, इंफ्रास्ट्रक्चर और बेसिक फैसिलिटीज सेंट्रलाइज हो जाएगा। लोगों के बीच जो डिबेट अभी ज्ञानवापी और भोजशाला को लेकर होती है, वो मुद्दा कल को डेवलपमेंट पर फोकस हो जाएगा और ये सारे हॉट टॉपिक्स ठंडे बस्ते में चले जाएंगे। वैसे तो ये भी हो सकता है कि लोग आज जिस फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पर बात तक नहीं करते हैं, वो इस पर भी अपना ओपिनियन देना शुरू कर दें और एक बार फिर से डेमोक्रेसी को लेकर विवाद गर्म हो जाए। इसी बीच में एक और मुद्दा है जिस पर नई सरकार का काम देखने लायक होगा और वो है डिफेंस सेक्टर। इस बात को नकारा नहीं जा सकता कि BJP ने डिफेंस सेक्टर में अच्छा खासा डेवलपमेंट तो किया है। 2023-24 का बजट पाँच लाख तीन हजार सत्तानवे करोड़ रुपए रखा था, जिसमें से अकेला हमारा डिफेंस बजट ही पाँच दशमलव नौ चार लाख करोड़ था। रिपोर्ट बताती है कि पिछले साल के मुकाबले हमारा डिफेंस बजट तेरह प्रतिशत से बढ़ा है। खुद Stockholm International Peace Research Institute की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग दुनिया के कुल हथियार आयात में भारत का हिस्सा ग्यारह परसेंट हुआ है और साल 2018 से 2022 के बीच में भारत दुनिया का सबसे बड़ा हथियार खरीदने वाला देश बन चुका है। तो ऐसे में BJP के जाने से नो डाउट डिफेंस सेक्टर में बढ़ने वाली पॉलिसी को एक बड़ा झटका जरूर लगेगा। लेकिन देखना ये दिलचस्प होगा कि न्यू गवर्नमेंट कैसे इन पॉलिसीज को आगे बढ़ाती है और स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर कैसे इंडिया को चाइना पाकिस्तान से आगे रखती है। इस समय सिचुएशन ऐसी है कि इंडियन एयरफोर्स, नेवी और मिलिट्री को ज़्यादा से ज़्यादा एडवांस होने की ज़रूरत है। हम ऑलरेडी बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकिन जियोपॉलिटिकली अपनी स्ट्रॉन्ग इमेज जिंदा रखने के लिए ये भी ज़रूरी है कि हम चाइना को टक्कर दे सकें और यहाँ पर न्यू गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी होगी ये देखने लायक होगा। चाइना के अलावा जियोपॉलिटिकल दूसरे देशों के साथ भारत के क्या संबंध रहेंगे ये भी देखने लायक होगा। अब हम सभी जानते हैं कि BJP के साथ में इंडिया ने मिडल ईस्ट से अपने रिश्ते काफ़ी हद तक स्ट्रेंथन किए हैं। हाँ, हम नेबर्स फर्स्ट पॉलिसी पर ज़रूर फेल हुए हैं, लेकिन न्यू गवर्नमेंट के बनते ही दूसरी सरकार के साथ में भारत के रिश्तों में 360 डिग्री टर्न देखने को ज़रूर मिलेगा। हो सकता है कि मालदीव को लेकर हमारा स्टैंड बदल जाए या फिर इजराइल फिलिस्तीन इशू पर न्यू गवर्नमेंट न्यूट्रल स्टांस के बजाय किसी एक पक्ष को सपोर्ट कर ले। इतिहास गवाह है कि सरकार बदलते ही डेमोक्रेटिक रिलेशंस हर सरकार के साथ बदलते हैं, क्योंकि आइडियोलॉजी बदलती है। आज इजराइल हमारी साइड है, मगर दिलचस्प ये देखना होगा कि नई सरकार में हमारे फॉरेन रिलेशंस क्या गुल खिलाते हैं और पॉलिटिकल इंडिया की क्या इमेज रहती है। क्या आने वाला इंडिया का नेक्स्ट लीडर भी एक इन्फ्लुएंशियल इमेज बना पाता है या फिर एक इनकैपेबल लीडर बनकर उभरता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है इन सवालों का आपके पास क्या जवाब है और BJP के हारने से क्या आपको भी लगता है कि कोई बदलाव आने वाला है? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तब तक के लिए हम आपसे लेते हैं विदा। जल्द हाजिर होंगे एक नई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।